कि Modern syllabus रहता है कि नहीं और Modern कितना पढ़ना पड़ता है। तो ये तो क्लैरिटी मिल जानी चाहिए सबको कि भाई आयुर्वेदा में Modern पढ़ना पड़ता है, it's true,
Okay.
छपा हुआ है, समझ लो, जान लो, समझ लो, जो भी करना है। और Modern ये नहीं है कि हम इतना डेप्थ में नहीं पढ़ रहे हैं जितना एमबीबीएस वाले कर रहे हैं, लेकिन जब आपके पास पेशेंट आएगा तो पेशेंट आजकल के बहुत स्मार्ट है, they know everything, maybe आपसे ज़्यादा ही थोड़ा सा जानते होंगे क्योंकि गूगल सब यूज़ करते हैं। तो आपने पढ़ा है आयुर्वेद, आप संस्कृत टर्म्स पढ़ रहे हो सब, तो आपको पेशेंट की भाषा में सिखाना है उसको कि आपको हुआ क्या है, तो उसके लिए भी आपको थोड़ा Modern का नॉलेज होना चाहिए। पेशेंट नहीं पढ़ के आएगा कि हाँ भाई मैंने चरक नहीं पढ़ी है, उसने तो कुछ नहीं किया है, तो आपको उसकी लैंग्वेज में उसको समझाना आना चाहिए। वो तो आके बोल देगा कि मेरे को सियाटिका हुआ है, तो आपको समझना है अपनी भाषा में कि आपने लक्षण देखे, उसको ट्रांसलेट किया, फिर आपको उसको समझाना भी है। और सेकेंडली कि ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है, हर सब्जेक्ट, मोस्टली सब्जेक्ट्स में Modern पर्सपेक्टिव रहेगा ही रहेगा, एंड इट्स इम्पॉर्टेंट.
हाँ, Modern भी पढ़ना है और आयुर्वेदिक भी, पर ट्रीटमेंट जो है वो पूरा का पूरा आयुर्वेदिक ही करना है, उसमें कुछ भी ऐसे Modern नहीं देना है। मतलब इमरजेंसी ट्रीटमेंट तो फिर भी थोड़ा बहुत दे सकते हैं, बट जो क्रोनिक डिजीज़ हैं और सारे ट्रीटमेंट अपने को आयुर्वेदिक देने हैं। तो आयुर्वेदिक तो बहुत ही अच्छे से पढ़ो, Modern भी पढ़ो, क्योंकि जवाब Modern में भी देने पड़ते हैं।
प्यारी समझ गई।
अरे वैसे ये पूछो, ये पेपर में पाँच नंबर और दस नंबर में बड़ा कैसे लिख के आती है जब तेरे को याद
लग गया भाई, अभी भी वही कर रही है। अरे ये ऐसे भी क्लास में बहुत बोलती है भाई, दिन भर तो बोलती रहती है बस।
एकदम सही बात है। हमें Modern पढ़नी क्यों है? क्योंकि we have to stand at that level. हमें मीन्स ऐसा हर टाइम ऐसा आएगा कि जब हमें अपने आप को प्रूफ कर, करते रहना होगा कि अब ये तुम्हारे इसमें तो ये बोला है, तुम्हारे इसमें तो ये नहीं होता है, तुम्हारे इसमें तो ये ट्रीटमेंट देते हैं। और जैसे कि अभी बताते हैं गुड़ूची का कितना बताया कि वो लीवर पे साइड इफ़ेक्ट करता है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअल नॉलेज लोगों को होता नहीं है और कुछ भी जो र्यूमर्स होते हैं वो उड़ाते हैं, तो ऐसा नहीं। तो हमें Modern इसलिए पढ़ना है। और अगर चीज़ों को कोरिलेट करके समझते हैं ना, जैसे जो हमारा हमारे में लाइक Modern में होता है क्लिनिकल पैथोलॉजी फिजियोलॉजी जो होता है, और हमारे में होता है रोग निदान। तो चीज़ों को जब कोरिलेट करके समझते हैं ना कि हमारे टेक्स्ट में ये दिया, जो उसमें भी हर चीज़ के जो प्री सिम्टम्स दिए रहते हैं, मेन जो सिम्टम होते हैं डिसीज़ को वो दिए रहते हैं, उसके कॉम्प्लिकेशन क्या होंगे वो भी दिए रहते हैं। और फिर जब चीज़ों को और फिर हम जब ऑब्जर्व करते हैं कि अच्छा ये डिसीज़ इसमें ये पूर्व रूप दिया है, लाइक प्री मॉनिटरी जो सिम्टम होते हैं उसको पूर्व रूप बोला जाता है आयुर्वेद में। फिर सिम्टम जो मेन डिसीज़ का जो स्टेट है उसको कुछ और टर्म में हमारे में दिया जाता है कि जो व्याधि व्यक्त हो गई है करके, जो रूप आ गया उसका। और फिर उसके बाद आ, क्या होते हैं, उपद्रव होते हैं, कॉम्प्लिकेशन। तो वो हम जब कोरिलेट करेंगे कि इसमें ये दिया है तो ये डिसीज़ इससे मैच हो रहा है, इसमें ये बोला गया है, तो वो चीज़ हमें प्रूफ करने के लिए या कहीं ना कहीं ट्रीट करने के लिए, लोगों को समझाने के लिए हमें ये पढ़ना ही होगा मॉडर्न, और एज मच एज डीप, वो तो तुम्हारे ऊपर है, एज अप टू यू कि कितना लेवल तक जा सकते हो, तुम्हें अपना नॉलेज कितना इन्हेंस कर। इसमें कोई बुराई तो नहीं है कि अगर मॉडर्न के तुम सारे जो डायग्नोस्टिक चीज़ें हैं, डायग्नोस्टिक एग्जामिनेशन है, जो भी चीज़ें दिए हैं, कितना डीप में पढ़ते ही एम बी बी एस वाले बहुत पढ़ते हैं, ये तो सच बात है। तो अगर तुम कितना उनके साथ कितना आ, मतलब ये नहीं कि तुम्हें कंपटीशन करना है, बट इंटीग्रेटेड मेडिसिन भी नाम की कोई चीज़ होती है, तो उसको साथ लेके भी चल सकते हैं हम। तो यही कहना चाहूँगी कि मॉडर्न तो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, जितने से ज़्यादा जितना हम हो सके तो पढ़ सकते हैं।
कैसे भी।
बाकी जैसा निकिता ने पॉइंट बोला कि चिकित्सा हमें आयुर्वेदिक ही देनी है, तो ये पॉइंट हमें ट्रीट हमें अपने जो आयुर्वेदिक टेक्स्ट में दिया है उसके अकॉर्डिंग ही करना है, और उसमें युक्ति लगाना बहुत ज़रूरी है। ये भी देखना है कि कहाँ कौन सी चीज़ कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, वो मेंशन करना भी ज़रूरी है।
मैं तो थक गई भाई।
हाँ, इसलिए बहुत पढ़ना पड़ेगा।
एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी मतलब मॉडर्न और आयुर्वेदा दोनों इंपॉर्टेंट, क्योंकि अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का दोनों का क्वेश्चन आता है। तो अगर हम आयुर्वेद में अगर हम टाइप्स ऑफ बोन्स जैसा कि बोला कि अस्थि के प्रकार पढ़े, तो हमको मॉडर्न में जाके उस अस्थि मतलब डिफरेंट टाइप के जितने भी बोन्स है वो पढ़ने ही पड़ेंगे, और दोनों का टेन टेन मार्क्स का वेटेज ही रहेगा क्वेश्चंस। तो इसलिए दोनों बैलेंस करना ज़्यादा ज़रूरी है रादर देन एक के पीछे भागना।
देखो मॉडर्न अच्छी बात है, तुम पढ़ोगे, लेकिन अभी तुम्हें ज़्यादा फोकस आयुर्वेदा में देना है, क्योंकि तुम्हें श्लोक पढ़ना नहीं आ रहा है, तुम्हारी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, तुम्हारी संस्कृत अच्छी नहीं है, तो ट्राई करो कि आयुर्वेदा पे फोकस करो, मतलब आयुर्वेदिक पार्ट पे फोकस करो और मॉडर्न साइड बाय साइड करते रहो, क्योंकि तुम लास्ट के तीन महीने में बैठ के अपना मॉडर्न करोगे तुम्हारा सिलेबस निकल जाना है।
I will continue.
ये आंसर इसको दें।
जैसे आप स्टार्टिंग में नए नए आओगे, टीचर्स आपको बोलेंगे आयुर्वेदा और मॉडर्न को बहुत डिफरेंट रखो, उनको रिलेट मत करो, बट एट द एंड आप जब पढ़ने जाओगे ना, आप रिलेट करोगे कि इसको आयुर्वेदा में क्या बोलते हैं, इसको मॉडर्न में क्या बोलते हैं। तो इसीलिए आपका मॉडर्न की स्टडी भी इतनी ही अच्छी होनी चाहिए कि आप उसको आयुर्वेदा में रिलेट कर सको, समझ सको। और जैसे रिया ने बोला कि पेशेंट्स आएंगे, आप उनको कैसे समझाओगे, या कुछ चीज़ें एक्सरे देखना है, आप बोलोगे नहीं नहीं हमने तो आयुर्वेदा पढ़ा है, हमें ये देखना नहीं आता है, तो आप ऐसे भाग तो सकते नहीं हो। तो आपको उधर भी इतनी ही नॉलेज रखनी है कि आप आज वाले वर्ल्ड में ये ना बोल, उनको ये ना लगे कि हम बस एंशिएंट चीज़ें जानते हैं, हमें आज के वर्ल्ड से भी हम बिल्कुल ऐसा चल रहा है, हम रेट्रोग्रेसिव प्रोग्रेशन नहीं कर रहे, हमें आज का भी सब कुछ पता है। तो वो आपके खुद के उसके लिए भी अच्छा ही है। इसलिए modern as well as Ayurveda दोनों में अपना वो पकड़ अच्छी रखनी है स्टार्टिंग में।
Nikita
और मॉडर्न पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी है, जैसे पेशेंट्स आजकल सब अपडेटेड ही रहते हैं मोस्टली, और जो भी तुम्हारे पास आएगा एज सेड वो अपडेटेड ही आएगा, तो तुम उसको टर्म्स बोल के उसको थोड़ा इम्प्रेशन आएगा कि हाँ वो ये सिर्फ आयुर्वेदिक डॉक्टर नहीं है, जैसे चूर्ण बनाने वाला, सिर्फ उनको उसको पता चलेगा कि हाँ भाई इसको वाइड नॉलेज है, हर फील्ड की नॉलेज होनी चाहिए।
ओके Modern <clears throat> पढ़ना पड़ता है ऑब्वियो एज आंसर। कितना पढ़ना पड़ता है? पढ़ना पड़ेगा भाई, तुम नीट दे के आए हो, तुम Modern से कनेक्टेड हो, तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद है अभी Modern पढ़ना, तो पहले पहले में तुम अपना Modern ही पढ़ोगे, ठीक है। और फिर कितना पढ़ना पड़ेगा, NCISM की वेबसाइट पे जाओ, अपना सिलेबस <laughs> डाउनलोड करो, जितना लिखा है उतना पढ़ो, क्योंकि अभी तुम्हें उतना ही पढ़ना है, उससे ज़्यादा पढ़ोगे वो क्लिनिकल में टीचर खुद बताएगा तुम्हें, अपने एक्सपीरियंस से पता लगेगा। लेकिन NCISM का सिलेबस अपने अकॉर्डिंग कवर करो, चेक द सिलेबस।
तो जैसा इन्होंने कहा कि Modern पढ़, कितना पढ़ना पड़ता है, इन्होंने बताया कि सिलेबस के चेक करो, आपको उतना पढ़ना पड़ेगा। बट जैसे हम स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आते हैं तो हमारा मन यही होता है कि हम सिर्फ Modern ही Modern पढ़ें, क्योंकि मैंने भी ना ज़्यादा Modern ही पढ़ा था फर्स्ट ईयर में। मैंने संस्कृत और जो श्लोकाज होते हैं वो कम पढ़े थे, मैंने Modern ज़्यादा पढ़ा था। बट वो बाद में पता चला कि नहीं, जितना Modern इंपॉर्टेंट है उतना ही हमको संस्कृत के टर्म्स जो हमने जैसे रचना शरीर हमने उसमें भी जितनी आयुर्वेद इंपॉर्टेंट है उतनी ही Modern इंपॉर्टेंट है। पड़ता है ये नहीं कि हम एम बी बी एस के लेवल का पढ़ रहे हैं, बट जितना हमारे सिलेबस में है हमको उतना पढ़ना पड़ता है।